हाई गाइस वैलकम बैक टू मैं चैनल और मैं हुनाजे आज मैं आप लोगों को साथ यहां पे शेयर करने वाली हूं मेरा करेंट मॉंसुन स्किन के रूटीन को मिरे स्किन है खाती है स्किन तो आज मैं ओ कर रहे हों कर रोट्ड़िया यहां था तो यहां पेंन क्या-के यूज कि है और हप्स का इच डिफाइंग शीट मास्क एंड इसमें है राइस पॉमेग्रेनेट एंड रेतिनोल की गुड़नेस यह आप लोगों को हल्प करेगा एजिंग से प्रेवेंट करने में हल्प करेगा एंड हाइडरिशन प्रोवाइट करेगा एंड चोटे-चोटे जो ब्रेक आउ तो मैं शीट मास्क यूज करती हूँ एंड रेगुलर बेसे प्लोगों को शीट मास्क यूज करना चाहिए कि इंस्टेंट ग्लो प्रोवाइट करता अप लोगों को आगे एक टिप भी दूंगी में आप लोगों को एंड इसको मैं अपने पूरे फेस पे लगा के में अच्छा सथ फेस लगेगा काफी प्लम लगेगा अप देखी सकते मेरे फेस पे इंस्टेंट ग्लो आजाएगा अपके फेस पे तो बहुत ही अमेजिंग लगा मुझे यह यह शीट मास्क जरू चाह करना और यहां पर सेगंड प्रोड़क्शन इस्प्रेशन इस्प्रेश इसमें है स्प्रेश फिफ्टी एंड यूवी एंड यूवी बी से भी प्रोटेक्ट करेगा अब क्या होता है अगर आप संपे हो कहीं बाहर हो किसी तूर पे हो तो आप अपने मेक अप के ऊपर बार बार क्रीम यूज नहीं कर सकते हो तो गाइस यह काफी अच्छा फाम्म मिस्ट है तो मुझे बहुत अच्छा लगा फिर यहां पर मेरा सबसे फेवरेट प्रोड़क्ट है और यह है रियो हप्स का वाटर क्रीम यह आता है है हैलोराणिक ऐसी मिड्रिल्स के साथ एंड ओम जी एंड गाइस लिटरली मुझे यह बहुत ही पसंद आया प्रोड़क् अच्छा फॉर्मूला है एंड न इस्टे की फॉर्मूला है और इसकी सबसे बात यह है कि इसकी एप्सार बात बहुत है और बहुत अच्छा से इस्टेंट ग्लोग देता है तो गाइस जैसे मौनसून में हम लोग कोई हैवी क्रीम यूज नहीं कर सकते कोई ओई लीडिव अच्छा प्रड़क्ट यूज कर सकते हो जो आप लोगो के फेस पे हैवी भी नहीं लगेगा और आप लोगो को वाटरी लाइक टेक्स्चर मिलेगा और हाइड राइडरेशन भी अच्छा खासा मिल जाएगा तो आज कल मैं मेक पहले भी इसको यूज करना प्रिफर कर यह और मुझे परस्टनली यह वाला प्रोड़क्ट बहुत ही जादा पसंद आया और कई इन सारे प्रोड़क्ट की बाइलिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे दी है तो जाके जरू चाइक आउट कर लेना और कुपन कोड यूज करना मत बूलना फिर मैं